हेलो, आज हम बनाते हैं चावल से बनी हुई idli. इसके लिए सबसे पहले हमने यहाँ पर तीन कटोरी चावल फुला दिया था और इससे आधा हमने उड़द की दाल ली है। उड़द की दाल हमने डेढ़ कटोरी ली है। उड़द की दाल के साथ ही हम इसमें एक छोटी चम्मच भर के मेथी का दाना भी फुला देंगे। चावल और दाल को हमें अलग अलग पीस लेना है। तो पहले हमने चावल को पीस लिया है। तो यहाँ पर हमारा चावल पीस कर रेडी है। चावल में पीसते समय में ज़्यादा पानी नहीं मिलाना है। और इसके बाद हमने यहाँ पर उड़द दाल को भी पीस लिया है। उड़द दाल को हम एकदम बारीक पीसेंगे। दाल और चावल को हमने अलग अलग पीसा था तो चलिए अब हम इसे चावल के पेस्ट के साथ मिक्स करते हैं। यहाँ देखिए हमने उड़द दाल को पीसते समय ज़्यादा पानी इसमें इस्तेमाल नहीं किया था। तो चलिए अगले स्टेप में हम इसे मिलाते हैं और हमें एक ही तरफ़ घुमाते हुए इन्हें मिलाना है एक ही दिशा में। हम इसे हाथ से मिलाएँगे तो ये बहुत अच्छा खमीर इसमें उठेगा। idli का पेस्ट हमारा देखिए इतना गाढ़ा रहना चाहिए जब खमीर इसमें उठाएँगे। अगर हम ज़्यादा पानी मिला देंगे अभी से तो खमीर इसमें अच्छे से नहीं उठ पाएगा। idli के पेस्ट को रखने के पहले हमें अच्छे से बर्तन को क्लीन कर लेना है और देखिए किस तरह से बर्तन हमारा यहाँ तक खाली है और जब इसमें खमीर उठ जाएगा तो एकदम ऊपर तक फूल जाएगा। idli पेस्ट को फूलने के लिए रखते समय हमें इसमें कुछ भी नहीं मिलाना है, नमक भी नहीं मिलाना है, वरना इसकी जो खमीर उठने की प्रक्रिया है वो धीमी पड़ जाएगी और खमीर अच्छे से नहीं उठ पाएगा। तो यहाँ पर हमारे 10 से 11 घंटे हो चुके थे, यानी पूरी ओवरनाइट ये फूला है। तो देखिए कितने अच्छे से इसमें खमीर उठा है। गर्मी में बड़ी आसानी से idli पेस्ट में खमीर उठ जाता है, लेकिन ठंड में इसे खमीर उठने में थोड़ी दिक्कत होती है। तो आप इसे किसी गर्म जगह पर रखें और हो सके तो इस पर कोई गर्म चीज़, कंबल वगैरह ढांक दें। और ये कंबल वाली प्रक्रिया हमें सिर्फ़ ठंड में और बरसात में अपनानी है। तो चलिए अब हम idli बनाते हैं। इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे क्योंकि ये बहुत गाढ़ा है। अगर हम गाढ़े पेस्ट की idli बनाएँगे ना तो कड़क बनेंगी। इसी स्टेप पर हम इसमें नमक मिला लेंगे और सारे सांचों में idli वाला पेस्ट भर लेंगे। आप चाहें तो इसमें बेकिंग सोडा भी मिला सकते हैं एक चुटकी भर। सांचों में idli का पेस्ट डालने के पहले थोड़ा सा ऑयल लगाना बहुत ज़रूरी है। यहाँ हमारा idli मेकर रेडी है तो चलिए इन्हें पकने के लिए अब हम रख देते हैं।
कैसे करेंगे कि पकी है या नहीं? तो इसके लिए हमें एक चाकू से इनमें लगाकर देखना है। अगर चाकू हमारा साफ निकल आता है तो idli हमारी अच्छे से पक गई है, और अगर चाकू में थोड़ी भी पेस्ट लगा रहता है तो इन्हें पाँच मिनट के लिए और छोड़ देते हैं। तो idli हमारी तैयार है। इसे अब chatni और sambhar के साथ सर्व करिए। जी रेसिपी पसंद आए तो चैनल को लाइक ज़रूर करिए और वीडियो को शेयर करना ना भूलिए। अगर आप मेरा चैनल पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो मिलते हैं अपनी पाकशाला में नेक्स्ट वीडियो में।